Hello friends, Jagruti's veg food में आपका स्वागत है और मैं हूँ जागृति भट्ट। आज हम बनाएँगे मूंग दाल के ढोकले। बिना सोडा के बनाएँगे, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी बनते हैं फ्रेंड्स। एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे मूंग की दाल को हमने अच्छे से वॉश करके दो से तीन घंटे तक भिगो दिया। दो से तीन घंटे के बाद हम इसे क्रश करेंगे। इस तरह से पानी हम नहीं लेंगे, ज़रूरत के हिसाब से पानी डालेंगे। वैसे ज़रूरत ना पड़े तो बिल्कुल पानी ना डालें फ्रेंड्स। और यहाँ पे अदरक लिया है, हम इसके साथ ही पीस लेंगे। तो देखो ये हमने क्रश कर लिया, पर अभी ये दरदरा है, दाल अभी दिख रही है, अच्छे से पीसी नहीं है। तो थोड़ा सा एकदम थोड़ा सा पानी डाल के इसे फिर से क्रश कर लेंगे। तो देखो ये बिल्कुल ढोकला बेटर जैसा पीस चुका है हमारा। तो इसे निकाल लेंगे और इसी तरह से सारी दाल को हम पीस लेंगे थोड़ी थोड़ी करके। अगर आप बड़ा सा जार लेते हैं तो एक साथ पीस सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखो ये हमने पीस लिया, अभी इसे निकाल लेंगे। और पूरी दाल अच्छे से पीसने के बाद हम इसे ये जो बेटर हमारा निकला है उसे हम इस तरह से बीट करेंगे हाथों से, ताकि ये थोड़ा फ्लॉपी और हल्का हो जाए। इस, इसमें हम सोडा वगैरह नहीं डालेंगे तो इस तरह की प्रोसेस करने से ही ढोकला हमारा अच्छे से फूलेगा। तो देखो ये हो गया। अभी इसे इसे आपको अगर पता नहीं चलता, ये बाउल जो है हल्का हो जाएगा और ये बेटर जो है फूल जाएगा, पर ऐसे पता नहीं चलता। तो यहाँ पे कटोरी में पानी लेंगे, उसमें थोड़ा सा बेटर डाल के ऊपर आ जाए, बस इस तरह का हम बीट करेंगे। तो देखो ये कर लिया। अभी हम इसमें मसाले करेंगे। तो नमक, हल्दी पाउडर, धनिया जीरा पाउडर, लाल मिर्च, हरी मिर्च, सॉरी हरी मिर्च हमने डाल दी क्रश की हुई। और यहाँ पे लहसुन हमने क्रश किया है दो कली जितना, वो डाल दिया। लहसुन आप नहीं खाते ना डालें। और यहाँ पे हम स्टीमर तैयार करेंगे। तो ऑलरेडी गैस हमने ऑन कर दिया, कढ़ाई में पानी हमने डाल दिया है, काठा रख दिया है। तो अच्छे से पानी हमारा गर्म हो तब तक हम यहाँ पे थाली तैयार करेंगे। तो थाली को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो देखो इस तरह से अभी हमने जो बेटर तैयार किया है वो हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से फैला लेंगे। इस तरह से फैलाएंगे।
तो देखो ये हो गया। अभी हम इसके ऊपर थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर छिड़केंगे। ज़रूरत के हिसाब से तीखा आप जितना पसंद करते हैं उतना डालें। अगर आप नहीं तीखा पसंद करते आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखो ये थाली हम स्टीमर में रख देंगे। पानी में अच्छा उबाल आ चुका है हमारा। तो अभी थोड़ी थोड़ी देर बाद चेक करते हुए हम देखते हुए पकाएँगे। तो चप्पू हमारा नीट एंड क्लीन आ जाए। देखो अभी चप्पू में चिपक रहा है तो ये अभी नहीं हुआ है, थोड़ी देर और होने देंगे। तो अभी हम चेक करेंगे तो देखो ये चप्पू हमारा अच्छा क्लीन आया है। तो ढोकला हमारा बिल्कुल रेडी है। इसे हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे हम निकाल लेंगे। तो देखो ये निकाल लिया। अभी हम इसके पीस करके इसे गर्मा गर्म ही सर्विंग डिश में सर्व करेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है फ्रेंड्स, और विंटर में सुबह सुबह में अगर इस तरह का नाश्ता मिल जाए तो बहुत ही मज़ा आ जाता है फ्रेंड्स। तो देखो आप, मैं निकाल के दिखाती हूँ आपको अच्छे से। तो देखो अंदर से एकदम सॉफ्ट और अच्छे बने हैं। तो इसे मैंने गार्लिक चटनी और तेल के साथ सर्व किया। आप चाय के साथ या फिर आप ग्रीन चटनी के साथ सर्व करें, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो फ्रेंड्स बनाइए और अपने अनुभव हमारे साथ Jagruti's veg food पर शेयर करें, बताएँ कैसी लगी आपको रेसिपी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.